हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are all is well. तो आपकी वर्कशीट आ गई है बेटा, शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर है ये आपकी तेरह। ये आपकी बेटा सेवन्थ क्लास की सामाजिक विज्ञान में राजनीतिक विज्ञान की वर्कशीट है ये। विद्यार्थी को अपना नाम लिखना है, अपने कक्षाध्यापक का नाम लिखना है। ये वर्कशीट जो है बेटा 9 नवंबर 2020 की आपकी वर्कशीट है। आज का हमारा टॉपिक है बेटा समानता। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशंस और वर्कशीट टाइम से मिलती रहें। तो चलिए बेटा शुरू करते हैं। इस तरह की तस्वीर देखते ही आपके मन में सबसे पहले क्या विचार आता है? तो देखिए बेटा, आप लोगों ने जो है देखा होगा स्कूल्स में जब वोट गिरती हैं, वैसे तो स्कूलों की छुट्टियां हो जाती हैं, बच्चे वहाँ होते नहीं हैं स्कूल्स में, लेकिन जो है आपने न्यूज़पेपर में भी देखा होगा जब इलेक्शंस होते हैं तो ऐसे फ़ोटो तस्वीरें जो है अखबारों में आती हैं। ये क्या है बेटा, वोटर आईडी कार्ड है जिसको देखकर जो है हम अपना वोट डालने जाते हैं। ये वो मशीन है जिसमें वोट डाली जाती है। लोग ऐसे लाइन में लगते हैं वोट डालने के लिए और जो है वोट जो है डालने के बाद ऐसी उंगली पर निशान लगाया जाता है ताकि हम दोबारा वोट डालने ना जा सकें। तो ये इस तरह का जो है चिन्ह ये यहाँ पर दिखा रहे हैं। तो मन में जो है विचार आता है कि ये लोग वोट डालने गए हुए हैं इलेक्शंस में, जो है जब इलेक्शंस होते हैं यानी कि वोट डालते हैं तब ये सारी जो है तस्वीरें हमारे सामने आती हैं। आगे है बेटा, भारत जैसे एक लोकतांत्रिक देश में सब वयस्कों को मत देने का क्या है अधिकार है। वयस्क कौन से होते हैं बेटा? जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक होती है। देखिए आप जो सेवन्थ क्लास में हैं बच्चे, उनकी अभी 18 वर्ष की डेट नहीं हुई है तो वो अभी वोट नहीं डाल सकते। जिनकी भी 18 वर्ष या उससे ज़्यादा की एज हो जाती है वो लोग वोट डाल सकते हैं, चाहे उनका धर्म कोई भी हो, शिक्षा का स्तर या जाति कुछ भी हो, वे गरीब हों या अमीर हों। इसे क्या कहा जाता है बेटा? इसे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहा जाता है। अठारह वर्ष या उससे अधिक की आयु के जो है व्यक्तियों को या लोगों को जो है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का अधिकार होता है। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का विचार समानता के विचार पर आधारित है, यानी कि इसमें जाति पाति, धर्म, लिंग भेदभाव आदि का कोई भी जो है पंगा नहीं होता है। इसमें सभी को समान जो है व्यवहार, समान विचार मिलते हैं, समान वोट डालने का अधिकार है। क्योंकि यह घोषित करता है कि देश का हर वयस्क स्त्री पुरुष, चाहे उसका आर्थिक स्तर या जाति कुछ भी क्यों न हो, एक वोट का हकदार वो जरूर है। यानी कि 18 वर्ष से ऊपर के सभी व्यक्तियों को, चाहे वो किसी भी जाति के हों, किसी भी धर्म के हों, स्त्री हो पुरुष हो कोई भी हो, उनको वोट डालने का अधिकार है।
आगे है बेटा, बहुत से लोग भारतीय लोकतंत्र में रहते हैं जिन्हें मताधिकार प्राप्त है, लेकिन जिनका दैनिक जीवन और कार्य करने की स्थितियां समानता से बहुत दूर हैं। तो हम कह सकते हैं कि राजनीतिक रूप से सभी समान हैं, लेकिन सामाजिक रूप से असमानता कई क्षेत्रों में मौजूद है। अक्सर कुछ लोगों के साथ असमानता का व्यवहार बस इस कारण से होता है कि उनका जन्म किस जाति, लिंग, धर्म में हुआ और वे उच्च वर्ग के हैं या मध्यम वर्ग के या निम्न वर्ग के। तो यहाँ पर देखिए सामाजिक असमानता, सामाजिक असमानता में क्या, किस, किन कारणों से सामाजिक असमानता होती है? जाति के आधार पर होती है बेटा, धर्म के आधार पर होती है, स्त्री है या पुरुष है लिंग के आधार पर होती है, और आर्थिक स्थिति यानी कि अमीर गरीब के आधार पर भी होती है। आगे है बेटा देखिए, जब लोगों के साथ असमानता का व्यवहार होता है तो उनकी गरिमा को ठेस पहुंचती है। हर कोई समान सम्मान और गरिमा का हकदार है। देखिए जैसे यहाँ पर छोटे-छोटे बच्चे हैं और ये बड़े आदमी क्या कर रहे हैं, पॉलिश, बूट पॉलिश कर रहे हैं। तो 1975 में बनी दीवार फिल्म में जूते पॉलिश करने वाला एक लड़का उसके काम की फेंक कर, फेंक कर दिए गए पैसे को उठाने से इनकार कर देता है। वह मानता है कि उसके काम की कोई भी गरिमा है, उसे उसका भुगतान आदर के साथ किया जाना चाहिए। यानी कि देखिए बड़े, ये क्या है, बच्चे हैं, ये बड़े आदमी सोचते हैं कि जो है बच्चे को कुछ नहीं पता और ये अगर जो है बूट पॉलिश करते हैं तो इनका कोई मान नहीं है, कोई गरिमा नहीं है, कोई सम्मान नहीं है, इसके हकदार नहीं है। तो इसीलिए ये एक उदाहरण दिया गया है कि उन उस बच्चे ने कैसे जो है अपनी गरिमा का आदर करते हुए उसके पैसे को ऐसे नहीं उठाया था। आगे है बेटा देखिए वयस्क क्या होता है, 18 वर्ष या उससे अधिक आयु का व्यक्ति क्या होता है, वयस्क होता है। समानता क्या होती है, समान अधिकार, बराबर होने की अवस्था यानी कि विशिष्ट स्थिति, अधिकार या अवसर। गरिमा क्या होती है बेटा, इसका तात्पर्य अपने आप को और दूसरे व्यक्तियों को सम्मान योग्य समझने से है। लोकतंत्र का क्या अर्थ होता है बेटा, एक सरकार जिसमें लोगों में सर्वोच्च शक्ति निहित होती है और उनके द्वारा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रतिनिधि की एक प्रणाली के माध्यम से अभ्यास किया जाता है, जिसमें आमतौर पर समय-समय पर होने वाले स्वतंत्र चुनाव शामिल होते हैं। तो देखिए क्रियाकलाप दिया गया है, कांता ओम प्रकाश वाल्मीकि और श्री श्रीमती अंसारी की कहानियाँ अपनी पुस्तक में पढ़ें। तो देखिए बेटा मैं आपको बार-बार बोलती हूँ कि आप जो अपने पाठ को जो है एक बार बुक से ज़रूर रिवाइज कीजिए। तो आपकी जो है ये कांता ओम प्रकाश वाल्मीकि और जो है श्रीमती अंसारी की जो कहानियाँ आपकी पाठ्यपुस्तक में दी गई हैं, आपको ये वहाँ से ज़रूर पढ़नी है। तो देखिए यहाँ पर इस वर्कशीट के बेस पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं। सबसे पहला प्रश्न क्या है हमारा कि सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को परिभाषित कीजिए। तो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या होता है बेटा, हम यहाँ पर लिखेंगे। देखिए भारत जैसे एक लोकतांत्रिक देश में सब वयस्कों को मत देने का अधिकार है, चाहे उनका धर्म कोई भी हो, शिक्षा का स्तर, जाति कुछ भी हो, वे गरीब हों, अमीर हों, इसे क्या कहा जाता है? सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहा जाता है। यानी कि बेटा किसी किसी भी जो है धर्म, जाति, लिंग के आधार पर हम जो है भेदभाव नहीं कर सकते, सभी को वोट डालने का अधिकार है, सब व्यक्ति समान है। आगे है, क्या आप चुनाव में वोट डाल सकते हैं? यदि नहीं तो क्यों? देखिए बेटा, हमने पढ़ा है कि वयस्क यानी कि 18 वर्ष या उससे अधिक आयु के व्यक्तियों या बच्चों जो भी हैं लोगों को वोट डालने का अधिकार है। अगर उनकी आयु 18 वर्ष से कम है तो वो क्या है बेटा, वोट डालने के हकदार नहीं है, उनकी अभी वोट डालने की एज नहीं हुई है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे, देखिए नहीं मैं अभी, लेकिन आप जो है सेवन्थ क्लास में हैं, आपकी वो एज अभी एटीन वर्ष नहीं हुई है, तो आप यहाँ पर लिखेंगे नहीं मैं अभी वोट नहीं डाल सकता या सकती क्योंकि मेरी उम्र अभी अठारह साल नहीं है। भारत के संविधान के अनुसार 18 साल या उससे अधिक आयु के लोगों को वोट डालने का अधिकार है और जो है सभी व्यक्ति समान रूप से जो है वोट डाल सकते हैं। तो बेटा यहाँ पर होती है हमारी वर्कशीट कंप्लीट। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like share and subscribe करना ना भूलें और जो है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो थैंक यू बेटा, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और जो है अपनी बुक से कांता, ओम प्रकाश वाल्मीकि और श्रीमती अंसारी की कहानियों को जो है अपनी बुक से ज़रूर पढ़ना है। तो चलिए बेटा, thank you, thanks for watching.